Hello friends, welcome back to our channel Delhi Bites. आज हम बनाने जा रहे हैं आलू टिक्की बर्गर। इसे हमने बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाया है और इसका आउटर लेयर बहुत ही क्रंची बना है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम आलू का मिक्सचर बनाएंगे। मिक्सचर बनाने के लिए हमने चार मीडियम साइज़ आलू लिए हैं जिसे हमने ग्रेट कर लिया है। थोड़े से फ्रेश मटर लिए हैं, एक शिमला मिर्च ली है जिसे हमने बारीक चॉप कर लिया है और थोड़ा सा धनिया लिया है और थोड़ा सा पोहा लिया है जिसे हमने अच्छे से वॉश करके उसका पानी स्क्वीज़ आउट करके निकाल दिया है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डालकर उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर हम उसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसके भूनने पर हम इसमें फ्रेश मटर ऐड करेंगे और इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद इसमें शिमला मिर्च ऐड करेंगे। अब इसमें एक चम्मच नमक, एक चम्मच देगी मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनके अच्छे से मिक्स होने पर इसमें ग्रेटेड आलू ऐड करेंगे। इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा और आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और इन्हें भी एक मिक्स देंगे। मसाला अब भुन चुका है। अब इसे साइड पर रख के ठंडा होने देंगे। मसाले के ठंडा होने पर अब इसमें पोहा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पोहा हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि इससे टिक्की की बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है। टिक्की का मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब हम इसे शेप देंगे। टिक्की बनाने से पहले हम हाथों पर ऑयल लगाएंगे। ध्यान रखें कि हमने टिक्की का साइज़ थोड़ा बर्गर से छोटा रखना है क्योंकि इस पे ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग आएगी। टिक्की को हम कुछ इस तरह से शेप देंगे। इस तरह से हमने बाकी टिक्कियाँ भी रेडी कर ली हैं। अब हम आलू टिक्की की कोटिंग की तैयारी करेंगे। कोटिंग करने के लिए हमने एक प्लेट में ब्रेड क्रम्ब लिया है। ब्रेड क्रम्ब बनाने के लिए हमने वाइट ब्रेड के चार पीसेस लिए हैं जिसके हमने कॉर्नर्स को काट लिया है और उसके वाइट पोर्शन को हमने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। फिर इसको पैन में डालकर थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। अब इसकी स्लरी बनाएंगे। स्लरी बनाने के लिए हमने इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक चम्मच मैदा, आधा चम्मच देगी मिर्च, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम बर्गर में यूज़ होने वाली टैंगी सॉस बनाएँगे। इसे बनाने के लिए हमने एक बोल में तीन चम्मच मेयोनीज़, तीन चम्मच टोमेटो सॉस, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच इटालियन हर्ब्स यूज़ किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम टिक्की की कोटिंग करेंगे। सबसे पहले हम टिक्की को मैदे से कोट करेंगे। ध्यान रखें कि टिक्की के चारों तरफ मैदा अच्छे से कोट हो जाए। अब हम इसे स्लरी में डिप करेंगे। स्लरी में अच्छे से डिप होने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्ब में अच्छे से कोट कर देंगे। इसी तरह से हम बाकी टिक्कियाँ भी रेडी कर लेंगे। अब हम टिक्की को डीप फ्राई करेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में तेल डालकर उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के अच्छे से गर्म होने पर हम इसमें one by one tikki add करेंगे। ध्यान रखें कि हम एट अ टाइम दो टिक्की ही फ्राई करेंगे। टिक्की के ब्राउन होने पर हम इसकी साइड चेंज करेंगे। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करेंगे। टिक्की अब रेडी हो चुकी है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना अच्छा आया है और इसका आउटर लेयर कितना क्रंची हो गया है। ये बिल्कुल ही रेस्टोरेंट स्टाइल बनी है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन को थोड़ा सा गर्म करके इसमें एक चम्मच बटर ऐड करेंगे। बटर के थोड़ा सा मेल्ट होने पर हम इस पर बर्गर थोड़ा सा टोस्ट कर लेंगे। बर्गर बनाने के लिए हमने थोड़े से लेटस लीव्स लिए हैं, थोड़े से टोमेटो लिए हैं और थोड़े से अनियन रिंग्स लिए हैं और टैंगी सॉस ली है। अब बर्गर को रेडी करेंगे। सबसे पहले हम बन की नीचे वाली ब्रेड पर टैंगी सॉस लगाएंगे। अब इसके ऊपर टिक्की रखेंगे और फिर थोड़ा सा चीज़ स्लाइस रखेंगे, फिर टोमेटो, अनियन और फिर थोड़ा सा टैंगी सॉस लगाएंगे और इसके ऊपर लेटस लीव रखेंगे और इसे बन के दूसरे पोर्शन से कवर कर देंगे। आप देख सकते हैं कि बर्गर कितना टेम्पटिंग लग रहा है और यकीन मानिए ये बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये डिश आपको कैसी लगी। और भी ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching our channel Delhi Bites.